हाई गाइस दिस आयूशे अगरवाल फॉम ए एक क्लासिस लास्ट वीडियो में हमने NCRT क्लासिक्स हिस्टी चैप्टर वन वाट वेर हाउ एंड वेर कम्प्लीट किया था इस वीडियो में हम इस चैप्टर के MCQs करेंगे हमारा सबसे फर्स्ट कोश्चन है सबसे पहले चावल कहोंगे थे जैसे सकी मैंने आपको बताया था कि सुलेमान हिल्स और गिर्दर हिल्स कहाँ पर है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पे गारोखासी हिल्स, मेघाल्य, गंगर रीवर, आपको पूरा पता ही है यहाँ सैसिस का पूरा एरिया आता है उत्रा खंट से निकलती है यह और कहाँ जाती है बंगला देश में तो इसका अंसर है हमारा गारोखासी हिल्स सबसे पहले चावल गारोखासी हिल्स जो कि मेघाल्य में है वहाँ पे और विंध्यास वाले एरिया में वहाँ पे हो गये थे यह देखे, यह है हमारा किर्थार यहाँ है हमारा किर्थार, यहाँ है सुलेमान यह रा गारोखासी और यह है विंध्यास और यह है गंगा का गंगा रिवर की जगा ठीक है किर्थार और सुलेमान हमारे अफगानिस्तान और पाकिस्तान की बॉर्डर पर जैसे आप देख पा रहे हैं यह हील्स है ठीक है पहाड़िया है कारुखासी भी पहाड़िया है विंध्यास भी पहाड़िया है ठीक है उसके यहां पर आया गा है यहां पे ganga river का area तो सबसे पहले जो हमारे book में लिखा हुगा है सबसे पहले जो चावल हो गया है वह हो गाउखासी hills की पास में यह जगा है एक बाहर में फिर सा दिखा दोड़ियों इस एड्या में तो गाईज इसका अंसर क्या था गारोखासी हिल्स हम नेक्स कोशन करते हैं नेक्स कोशन है हमारा विच रिवर्स बैंक डिट पीपल लिव अलॉंग इन दा एशन टाइम किस नदी के किनारे सबसे पहले लोग रहने बसे थे सबसे पहले लोग रहने आये थे काम बसना शुरू किया थे लोगों ने गंगा रिवर के किनारे नर्मदा रिवर के किनारे सथलुच रिवर के किनारे या सोन नदी के किनारे सबसे पहले लोगों ने बसना शुरू किया थे नर्मदा रिवर के किनारे यह निकलती कहां से है यह निकलती है आमर कंटक की पहाड़ियों से अभी मैंने आपको बताया था कि यह यहां पर आता है विंधिया फिर आती है नर्मदा फिर आते सत्पुरा रेंज बिंद्या नर्मदा है फिर आता है सक्पुरा ये भी पाड़िया है ये भी पाड़िया है बीच में भेरिया नदी और ये नदी कैसे भेरिया है अरेबियन सी में जाके गिरती है इस टू वेस्ट फ्लोइंग रिवर है नर्मदा इसके नीचे यहाँ पर आती है तापती यहाँ पर आती है तापी ठीक है जाद तर रिवर्स बेव बंगॉल में गिरती है लेकिन कुछ ही रिवर्स हैं जो अरेबियन सी में गिरती है उसमें से नर्मदा भी एक है नेक्स्ट कोशन है हमारा ग्रिशे कब शुरू हुई यहाँ पर यह गलत लिखा हुआ है सबसे पहले का शुरू हुई कि जगा आएगा यहाँ पर कब शुरू हुई करिशे हमारे शुरू हुई ओप्शन A 3000 years ago ओप्शन B 4500 years ago ओप्शन C 8000 years ago ओप्शन D 2500 years ago इसका अंसर है ओप्शन C 8000 years ago सबसे पहले शुरू हुई है किर्थारो सुलेमान की पहाड़े उपे और यह शुरू हुई है 8000 years ago याने की आज से 8000 आट हजार साल पहले ओके गाईस नेक्स्ट कॉस्चन है हमारा कॉस्चन फॉर्थ इन एशन टाइम्स दा एरिया अलों सौन रिवर सौध ओफ दे गंगा वाज नोन एस डैश नाउ लेंग इंडा स्टेट अब बिहार ताचिन काल में सौन नदी गंगा के दक्षिन में के आसपास के शेत्र को डैश के नाम से जाना जाता था जो वरतमान में बिहार में है अभी क्या कह रहा है सौन लिवर का है यह यहां गंगा है ठीक है इसकी एक ट्रिबिटरी है सौन ट्रिबिटरी आने की साहिक नदी क्योंकि मैंने आपको बताया था साहिक नदी क्या होती है जो एक बड़ी नदी की छोटी छोटी पार्ट होती है यह जैसे ही कि गंगा बड़ी नदी है इसको छोटी नदी आके मिल जादी है इसको हम बोलते हैं साइक नदी अब इसमें क्या लिख्था है प्राचिन कार में सोन नदी सोन नदी का है गंगा के दक्षिन में यह है गंगा यह है गंगा, ठीक है, यहां आगया नूर्थ, यहां आगया साउथ, यहां आगया उत्तर, यहां आगया दक्षिन तो इसके दक्षिन में है सोन नदी, इसके नीचे भैती है यहां पर सोन नदी उसके आसपास का जो शेत्र था यानि जो सोन नदी के आसपास का जो शेत्र था यहाँ पे गंगा आगया, यहाँ पे आगी सोन जो इसके आसपास का जो ही एरिया था उसको क्या कहते हैं? उसके आसपास का जो ही एरिया था जो अपकी बिहार में है बिहार कहाँ पर है इंडिया में इंडिया के पार्ट है बिहार स्टेट है बिहार तो इसके जो एसपास का जो एरिया था उसको पहले क्या बोलते थे पुराने का टाइंग में उसको हम बोलते थे मगद या फिर विंदियास साथपुरा या गारो इसका अंसर है ए मगद कि यह एक मगध मैंने पहीं आपको लगाओं को क्विडेया प्रेज ल택सा ही इसके फैस सप्रेश ज़ते है यहां यह पहड़ यहां पहर रही हैं और गारों स्य यह बी मित है लेज राज्य का नाव मगदा हें मैं अगर आमने पाता नगा सकते हैं मैं और बना आउट की तरह कि तीर गीड़ में सब्सक्राइब कि ये भी hills है, ये भी hills है, ये भी hills है और मघद का हम नहीं भी पता अंसर तो हम ऐसे निगा सकते हैं कि मघद ही होगा इस का अंसर ओके नेक्स्ट कोशन है, हमारा वेरिस सुलेमार हिल्स सुलेमार हिल्स कहाँ पर है Option A, North East Option B, North West Option C, South East Option D, South West आपको शायसे ये पता भी होंगी ये होते हैं, North यहां होता है, South यहां होता है, East यहां होता है, West ठीक है ये जो डिरेक्शन हम बीच वाज जो डिरेक्शन होते हैं इसको बोलते है, North East इसको बोलते है, South East इसको बोलते है, South West इसको बोलते है, North West ठीक है अब आप यहां पे सोचें यहां पर इंडिया है चुली के एसे ठीक है मैंने आपको क्या पता है था कि कहां पर है कि साइड पे है सुलेमान हिस अफगानिस्तां पाकिस्तान के बॉर्डर इस साइड याने की नौर्थ वेस्ट में इसका उप्शन अंसर आएका भी नोर्थ वेस्ट ठीक है नेक्स्ट कोस्चन है हमारा विच हील्स आर सिच्टेटिड इन सैंड्रल इंडिया कौन सी हील सैंड्रल इंडिया ने की मध्य इंडिया में स्थितित है कौन सी हील्स है सुलेमान हील्स किर्थार हील्स विद्या सील्स गारो हील्स सुलेमान हील्स इन चारों में से कौन सी है इसका मैंने अभी आपको आंसर बताया बीता इसका आंसर है विद्या हील्स ये हैं बीचो बीच यहां आती है विंदिया फिर आती है नर्मदा फिर आती है यहां पर सत्पुरा सुलेमान हिल्स का है यहां पर नॉर्थ वेस्ट में उसके उपर है दोर सकीर्था हिल्स ठीक है और हमारी गारोखासी हिल्स का है नॉर्थ हिस्ट में यहां पर तो सेंटरि इंडिया में ये विंद्याज हील हमारे इंडिया को दो पार में डिवाइट करती है नौर्थ में और साहौत में ठीक है नौर्थ में और यहां पे साहौत में नेक्स्ट कोश्चन है हमारा ट्रिप्योट्री ओफ इंड्रस रिवा सिंदू की साहिक नदियों के नाम बताओ ए जेलम रावी चेनाथ बी यमनसोन चंबल सी नर्मदा तापिक उधावरी दी तुंग बद्रा दिहांग रावी यह तीन नदियां है इन में से कौन सी सिंदू की साहिक नदियों है साहिक नदियों क्या होती है मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ एक होती है हमारी में रिवा ठीक है यह होगा हमारी में रिवा उसकी छोटी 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 कहीं पार्ट्स पे होती है एक, दो, तीन, चाह, कितनी भर्जिय हो सकती है, साहिग नदिया, यानि कि छोटी होती है लेंद्ध में, इसमें आकर अपना पारी छोड़ देती है, इन नदियों में आकर, कहलते हैं, मिल जाती है, इन नदियों में आकर, ठीक है, उनको बोलते हैं, साहिग नदिया, तो ये स शारे हो गई हमारी साहिक नदियां कौन सी है जिलं रावी जनाव अनूदर की नादे को ठीक है गुदावरी सौथ की ही है इसको दक्षिन की गंगा या दक्षिनी गंगा भी बोलते हैं जो की अरेबियन सी में गिरती है तुंग बद्रा कृष्णर रिवर की साइक रिवर है दिहा नौर्थ इस्ट की रिवर है और रावी तो है सिंधुर की साइक रिवर ओकी गाईस, नेक्स्ट कोश्चन है हमारा, अल्यस कॉम्पोजिशन इन संस्कृत अबाउट 3500 एर्ज एगो, लगभग 3500 साल पुराने संस्कृत की आरभ में क्रती, यानि कि जो सबसे पहले क्रती लिखी गई थी संस्कृत में, वो कौन सी है, रिगवेद, जुरवेद, अर् चारवेद है, ठीके, क्या है, चारवेद, रिगवेद, अजुरवेद, और सामवेद को मिला के त्रीवेद बनते हैं, अर्थवेद को इसमें नहीं मिलाते हैं, इन तीनों के मिला के हमारे त्रीवेद बोलते हैं हम इन तीनों को, त्रीवेद कौन कौन है, त्रीवेद, है ह लाने की जुर बें एक सेकेंड है युजूर बें फर्स्टिट एंट कर सेकें थर्ड तीन रेट को मिला करें हम बोलते हैं तुरी वेद अब हम इसमें लिखें सब सब्सक्शाइं इनमे से भी सब्सक्शा पुराने कृति कौन सी है तेकि सब्सक्राशS भी क्रति आने की जो सबसे पहले लिखा गया था अब इतने साल पहले लिखा गया तो सिंपल सी कंपोजीशन है वो हैमारी रिग फेर इसका अंसर है रिग नहीं नेक्स्ट कोश्चन है हमारा अर्ली सिटीज फॉर्लिश ओन दा बैंक ओफ विच रिवा आरंपिंग नगर किस नदे के किनारे फले फूले गंगा हैं इस ट्रूबुटरी बी इंदस एन इस ट्रूबुटरी किनारे प्रिश्चन हार्स की साहजन के किनारे या इन में से कोई नहीं को इसका अशर है प् there HE funeral AREं इस संथ को हम बोलते बहैं सिंदू काटि संव अधा यह संप शंद्रूबुटरी सिंदीो की साहजन देय क्या है जेलं रावी चेनाब सतलुच नूबरा एक पर आती हैं पर इंडिया में मिलती है उसको नूबरा शेयोग ऐसी है ठीक है इंडिया इन! इंडिया इंडिया तीन तरफ से पाने से घीरा हुआ है पहली बाग तो मोरी सही और आप महादीब भी बुक में जगा जगा लिखा हुआ है अब महादीब कहते हैं किसको है जिसके पहाड़ो पहाड़िया हो डैसर्ड भी है नदिया भी है सबकुछ आई जो पूरे कॉंटिणन गयाने की पूरे महादीब में हूता है इंडिया के पास flour गिरा हुआ है इसलिए इसको एक महादी बोलते है ठीक है B है इंडिया सराउंडेड में स्री वाटर बोडी यह तो मैंने भी आपको बता है कि इंडिया तीन तरफ से पाने से गिरा हुआ है जैसे यह देखिए यहाँ पे है अरेबियन सी यानि कि अरब सागर यहाँ बेव बंगोल यानि कि बंगोल की खाड़ी यहाँ इंडिया नोशन यानि कि हिंद मासागर तो इंडिया तीन तरफ से पानी से गिरा हुआ है यानि कि A और B दोनों ही सही है यानि इसका अंसल होगा C बोथ हां ट्रू अज बस हम यहाँ तक करेंगे कल हम इसकी आगे कोशन करेंगे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लग रही हो पीस लाइज, सब्सक्राइब, शेर जूर कीचेएगा थैंक्यू गाइज